हलो दोस्तों कैसे हैं आप बहुत ही अछे होंगे और और बैतर बनने के रिए आप मनेद कर रहे होंगे दोस्तों मेरा नामने लालमन और मैं आप समी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चेनल कोच क्वाले वहिया में दोस्तों, आज हमारा episode number 12 है, जिसमें हम बात करने वाले हैं, अपुवर्तनांक यवंग प्रकास की चाल में क्या सम्बंद होता है, इसके बाद हम बात करेंगे प्रकासिक सगन तथा प्रकासिक बिरल माध्यम क्या होते हैं, इसके बारे में हम पढ़ भी चुके हैं, लेकिन थ 11 एपिसोड कर चुके हैं, जिसकी प्लेलिस्ट अल्रेडी बन चुकी है, आई बटन के उसका लिंक आ रहा है, आप वहाँ पे क्लिक करके अन्य एपिसोड को भी देख सकते हैं, तो आईए शुरू करते हैं, आज का एपिसोड नंबर 12. आप वहाँ प्लेडा रहा है, तो हम समझते हैं कि अपवरतनांख और प्रकास की चाल में क्या संबंद होता है, हम माल लेते हैं कि यह कोई दो माध्यमों को अलग करने वाला सीमा प्रिष्ट PQ है, उपर माध्यम एक है और नीचे माध्यम दो है, माध्यम 1 में प्रकास की चाल V2 है तो अब अगर हमें इसका अपवर्तनांक लिखना हो तो अपवर्तनांक लिखने का तरीका क्या होता है अगर हम यह लिखें कि 1 and 2 इसका मतलब क्या हुआ कि माध्यम 1 के सापेच माध्यम 2 का अपवर्तनांक अगर हमको क्या लिखना माध्यम एक के सापेच माध्यम दो का अपवरतनांग तो जिसके सापेच बोलेंगे उसके उसकी प्रकास के चाल उपर होगी और जिसका अपवरतनांग ज्यांत करना होगा उसकी प्रकास के चाल का होगी नीचे होगी तो यह आपका फार्मूला बन ज तरीके से अगर आपको लिखना हो कि y के सापे जल का आप वर्तनाग तो क्या लिखेंगे y में प्रकास की चाल, y में प्रकास की चाल माल लेंगे c है और जल में प्रकास की चाल क्या माल लेंगे v, w, velocity of light in water इस तरीके से आप लिख देंगे अब इस अपवर्तनाग को अभी दो तरीके से बार दिया जाता है एक को बोला जाता है आपेच्छीक अपवर्तनाग या इसको केवल अपवर्तनाग भी कर सकते हैं आपेच्छीक अपवर्तनाग तो जब हम किसी माध्यम का अपवर्तनाग या फिर केवल अपवर्तनाग करते है उसको हम आपेच्छिक अपवरतनांग या फिर केवल अपवरतनांग कर सकते हैं तो आपेच्छिक अपवरतनांग का मतलब क्या है कि इसमें आपके दो माध्यम होना चाहिए माध्यम एक और माध्यम दो होगा यहां पर जरूरी क्या है कि जो माध्यम एक है, वह वायू नहीं होना चाहिए, माध्यम एक जो वायू नहीं होगा, तो अन्य किसी माध्यम के सापेच, किसी अन्य माध्यम का अपोरतनांग क्या बला जाएगा, आपेची का अपोरतनांग, वही पर यदि हम बोलने कि माध्यम में एक वाई है, यहाँ पर अगर आप बोलते हैं कि माध्यम एक को अगर आप वाई बना दें तो वाई के सापेच हम जब किसी अन्य माध्यम का अपवरतनांग बताते हैं तो उसे हम निरपेच अपवरतनांग कहते हैं तो अगर आप यहां पर यह लोट जैसे के यहां पर रिखा गया कि a& w ay2 किया बता रहा की y के साफ पेट चजल का पवरतनांग इसको हम निर्पेच आपवरतनांग भी बोल सकते हैं यह कालाएगा आपका निर्पेच अपवर्तनांग, तो आपने क्या समझा कि अपवर्तनांग को आप दो तरीके से लिखते, एक होता है आप एच्छी का अपवर्तनांग या केवल अपवर्तनांग बोला जाता है, इसमें आपका पहला माद्यम वाईव नहीं होना चाहिए, तो वाईव को छोड़कर किसी अन्य माद्यम के सापेच, किसी दूसरे माद्यम का अपवर्तनांग आप जब लिखते हैं, तो उसे हम बोलते हैं आप एच्छी का अपवर्तनांग अथवा केवल अपवर्तनांग बो यहां पर मालिज यह एर है, यहां से प्रकास की चाल आ रही है, यहां पर कोई माध्य में मालिज यह ग्लास आ गया, कांच माध्य में, इसमें प्रकास की चाल बोल देते हैं, वीजी है, तो इसके लिए आप अपोर्टना कैसे लिखेंगे तो A, N, G बराबर क्या हो जाएगा Y में प्रकास के चाल का मतलब C बटे, काच में प्रकास के चाल का मतलब क्या हो जाएगा B, G इसको आप इस तरीके से लिखतेंगे इसे बोल दीजिए समीकर नमबर 1 इसे बोल दीजिए समीकर नमबर 1 और अभी आपने देखा था कि अगर उपर वाला माद्यम आप क्या रखते हैं Air और नीचे वाला माद्यम आप क्या रखते हैं जल इसमें प्रकास के चाल VW और इसमें प्रकास के चाल C है इसका पोर्टना कैसे लिखेंगे समीकर नमबर 2 इसे क्या बोल दिए समीकर नमबर 2 अगर आपको अब कोई एक ऐसा माद्यम दे दिया जा हम बोलते हैं कि आप उपर वाला जो माद्यम है ये वाला जो माद्यम है ये आपका जल है और यह वाला Чो मारध्ये में वह आपका कांच है यहानी कि Otherwise अब इनके लिए आप org्रकास आप वारतनां का फार्मुला कैसे लिखेंगे तो आपको पता है यह लिखेंगे कि व वाय के साथ पेच कांच का अपोरतनां अगर आपको ग्यांत करना है तो पहले तो उपर क्या आएगा, जल में प्रकास के चाल, बटे नीचे क्या आएगा, काच में प्रकास के चाल, ये क्या बन जाएगा, इनका फारूला बन जाएगा, तो इस तरीके से आप अपोरतनाग को क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, अगर आपको इन में, मतलब जल में प्रकास के चाल आपको न दी गई हो और कांच में भी प्रकास के चाल आपको न दी गई हो तो आप कैसे अपूरतनाग ग्याद कर सकते हैं तो आप क्या करेंगे पहले वाई के सापेच जल का अपूरतनाग निकालेंगे फिर क्या करेंगे दोनों को अगर आप डिवाइड कर दें दोनों को क्या कर दें अभी हम क्या करें समीकरण एक को समीकरण एक डिवाइड़ वाई समीकरण दो कर दें तो आप क्या लिख सकतें ए समीकरण एक को समीकरण दो से डिवाइड कर रहे हैं ए एन डब्लू बटे ए एन जी बराबर सी अपान वी जी है गुड़े क्या हो जाएगा वी डब्लू अपान सी सी क्या होगा कट जाएगा तो आ जाएगा वी डब्लू अपान वी जी यह क्या बोलना इसका मतलब क्या हो गए वी डब्लू है तो वी डब्लू का मतलब इसी का आपको इसके सापेच अपोर्तनांग ज्याद करना है, तो this implies that it आपको क्या करदेगा, कि आपको काच का अपोर्तनांग ज्याद करना है, काच का अपोर्तनांग आप लिखेंगे, जल के सापेच काच का अपोर्तनांग, तो आपका फार्मूला क्या बन जाएगा, तो जल में प्रकास की चाल, बटे, काच में प्रकास की चाल, तो ये आपका फार्मूला बनके आ जाएगा, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपवरतनां को एक दूसरे से रिलेट करके लिख सकते हैं, तो अभी तक आपने अ माद्यम एक है दूसरा माद्यम दू है तो पहले माद्यम के साफ डुसरे माद्यम का अपवरतनां ज्याद करने के लिए स्नैल के नियम का फ़ार्मूल्ा sin आय बढ़ते. और इंगल दिया गया हो आप तन पोल और अपवरतन कोड का मान दिया गया हो उस समय अपवर्तनाग याद करने के लिए आप कौँ सा फर्म gevलांटे गई स्नेल का नियम प्रयोग करेंगे अगर आपको नदिया गया हो यानि कि आपटनकोड और अपवर्तन कोड कामाझ न दे करके पहले माध्यम और दूसरे माद्यम में आपको प्रगास की चाल दे दी गई हो तो उस समय आप कौन सा फार्मूला प्रयोग करेंगे वन एंड टू अगर आप लिखेंगे माद्यम एक के सापेच माद्यम दो का अपोरतना माद्यम एक के सापेच किसके सापेच आप बोल रहे हैं तो माद्धियम एक एसापेश तुम V1 ऊपर होगा, दो का अप्रतनाग ग्याद करना तो V2 क्या होगा, नीचे होगा, तो अगर आपको प्रगास की चाल दी गई हो, तो ये फार्मूला ग्याद करना हो, अगर यही पर पहला माद्धियम क्या हो जाए, y हो जाए यहीं पर अगर पहला माद्ध है y हो जाता आप इससे कैसे लिखेंगे वह a n2 या इसको आप क्यों लिख सकते है n2 इसी को बोलेंगे निरपेच अपोरत नाग इसी को क्या बोलेंगे प्रगास के चाल का मतलब क्या हो गया वी टू हो गया तो इन फार्मूलों का प्रयोग करके आप अपवर्तनांग ग्याद कर सकते हैं तो यह आपके फर्मुले अपवर्तनांग याद करने के, यह आपका स्नेल के नियम पे अधारित है, यह आपका आपेच्छिक अपवर्तनांग या खेवल अपवर्तनांग किसे बोलेंगे, और इसको आप क्या बोलेंगे, निरपेच अपवर्तनांग आप इसको बोलेंगे, चीक है तो अपवर्तनांग से हमें पता क्या चलता है तो आप ध्यान रखिए अपवर्तनांग से आपको क्या जानकारी मिलती है तो आपको पता चलता कि कौन सा माध्यम सगर है कौन सा माध्यम बिरल है तो बिरल माध्यम के लिए अगर कोई माध्यम बिरल है विरल माध्यम के लिए वो अपवर्तनांग को क्यों एंसे प्रदर्शित करें कि अगर कोई माध्यम बिरल है तो उसका अपवर्तनांग कम होगा और सगन माध्यम किसको आप बोलेंगे जिसका अपवर्तनांग क्या होगा जादा होगा तो अपवरतनांग से आपको सगन और विरल माध्यम को असानी से आप डिफाइन कर सकते हैं जिस माध्यम का अपवरतनांग ज्यादा होगा उसे सगन बोला जाएगा और जिस माध्यम का अपवरतनांग कम होगा उसे विरल माध्यम बोला जाएगा जैसे कि अगर हम आपको लिख दिये कि एक माध्यम जल है, जिसका आप वरतनांग एक दस्मिलो तीन तीन है, एक माध्यम केरोसीन है, जिसका आप वरतनांग एक दस्मिलो चार चार है, और वायू का आप वरतनांग आपको पता एक माना जाता है, तो ये आपका जल है, ये केरोसीन है तो अगर आप से पूछा जाए कि इसमें से सघन माध्यम कौन होगा तो आप चेक करेंगे कि किसका अपवर्तनांक ज्यादा है इसका अपवर्तनांक ज्यादा है तो इसलिए यह सघन होगा जल के सापेश तो केरोसीन जो होता है वो जल के सापेश सघन माध्यम होत अब हम देखते हैं कि प्रकासिक सघन अथो प्रकासिक विरल माध्यम की कहने का क्या मतलब है? प्रकासिक सघन तथा विरल माध्यम विरल माध्यम तो जो सरल और विरल और सघन माध्यम होते हैं उनको एक्चुल में प्रकासिक सघन तथा प्रकासिक विरल माध्यम बला जाता है तो एक होता है द्रब्यमान घनत्व और एक होता है प्रकासिक घनत्व तो प्रकासिक गनत्व द्रविमान गनत्व से बिल्कुल अलग होता, यह दोनों चीजे एक अहीं नहीं होती है, तो हो सकता है कि दो वस्त में अलग-अलग हो, उनकी प्रकासिक गनत्व कम जादा हो सकते हैं, और उनके द्रविमान गनत्व भी कम जादा हो सकते हैं, जैसे कि अभी हमने आपको जांबल दिया था जल और केरोसीन का तो जल का जो प्रकासिक घनत्व या जिसे आप अप औरतनान को बोलते हैं वो एक दस्मिलों तीन तीन है वहीं पर केरोसीन केरोसीन है तो केरोसीन का जो प्रकासिक घनत्व आप बोले या तो वो होता एक दस्मिनो चार-चार तो यहाँ पर इसका प्रकासिक घनत्व तो जादा है जल से बट अगर इनके द्रविमान घनत्व की बात करेंगे तो केरोसीन का जो घनत्व होता है वो जल के घनतों से कम होता, यह आपका पहले से पता है, तो प्रकासिक सगंत अता, प्रकासिक बिरल माद्यम करने का मतलब सिर्फ इतना है, कि आप यह न समझे कि प्रकासिक घनतों और द्रविमान घनतों दोनों चीज़े समान होती है, तो यह बिल्कुर समान नहीं है, प्रक और केरोसीन में जल का तो प्रकासिक घनत तो जादा है बड़ इसका दर्वमान घनत तो जल के सापेच क्या होता है कम होता है यह चीज आपको ध्यान रखती है आई होप यह चीज आपको समझ में आया होगा आईए आईए अब आगे वढ़ते हैं अब हम देखते हैं कि सगन माद्यम में इस चित वस्तु का विरल माद्यम से अगर आप देखते हैं तो क्या होता है तो इस चित्र के माद्यम से आप समझें मालिक जी कि उपर से आप किसी वस्त को देख रहे हैं एक वस्तु O है, जो जल के अंदर बिंदु O के उपर रखी गई है, यहाँ पर जो बिंदु O दिख रहा है, यहाँ पर आपको कोई वस्तु रखी गई है, यहाँ पर क्या है, वस्तु है, अब उपर से आप इसको देखना चाह रहे हैं, तो आपको यह वस्तु कब दिखाई जब यहां से प्रकास की किरड आपकी आँकों तक पूचेगी, तभी तो आप इस वस्त को देख पाएंगे, तो इसका रे डाइग्राम कैसे बनेगा उसको आप संधी है, तो देखिए एक किरड जो है, वह बिल्कुल अविलंब सहयो कर जाएगी, यह दोनों माध्यमों को अल दूसरी किरड जो होगी, वो कुछ न कुछ तिर्ची जाएगी आपके आँकों तक, सभी किरड तो सिधी जाएगी नहीं, अब कोई दूसरी किरड जाएगी तो यह कुछ तिर्ची जाएगी, जब यह कुछ किरड कुछ बेंट होके आएगी और इस सिमप्रिष्ट के उपर पड़ेगी, PQ की उपर पड़ेगी, तो यहाँ पर इसका क्या होगा, अपवर्तन होगा, तो नीचे जो है जल है, और उपर वाइब है, तो जल जो है सगन माध्यम है, वाइब क्या है, विरल माध्यम है, तो जब यहाँ पर देखिए, प्रकास की किरण सगन माध्यम से, कहां आपे जा रहा है यह विरल माद्यन तो यह क्या करेगी यह जो अभिलम आपको दिख रहा है N, C, N, S, N, C, N, S इससे क्या करेगी दूर हट जाएगी इससे क्या कही दूर हट गई तो जब इस प्रकास की किरण को पीछे की तरफ बढ़ाएंगे तो यह पहले वाली किरण यानि कि A, B जो किरण आपको दिख रहे है पहले वाली किरण को बिंदू आई पर काट रही है यानि कि जो वस्तू बिंदू ओपर रखी हुई थी उसका अब जो प्रतिवीम बन रहा है वो बिंदू आई पर बन रहा है जो कि पहले की या पेच्छा क्या है उपर है तो इसी वज़े से जब कोई वस्तू जल के अंदर रखी होटी है तो उसका जो वास्तविक तल होता है वो हमें कुछ उपर उठा हुआ दिखाई देता है तो यह वास्तविक तल है यह वास्तविक गहराई है तो माल लीजिए कि अगर यह वास्तविक गहराई जो इसकी है रियल में जो गहराई है एच है और आप जब देख रहे हैं तो आपको यह पता चलता है क्या है एच डै वास्तविक गहराई यानि कि वास्तविक गहराई, एच बटे आभासी गहराई, तो जो आभासी गहराई आपको पता चल रहा है, अगर आपको अपोर्तनांग को पता है, तो आप actual वाले गहराई क्या कर सकते हैं पता कर सकते हैं तो इसी वज़े से कभी-कभी किसी तलाब के किनारे आप जब खड़े होते हैं तो आपको लगता है कि यह तलाब कम गहरा आपको लगता है कि इसका तल तो उपर उठा हुआ है बहुत कम गहरा लेकिन जैसे यह तलाब वो आपको उपर उखा हुआ दिखाई दे रहा है, तो यानि कि जो आपको दिखता है, वो actual में होता नहीं है, तो यह कहावत भी यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके इसलाग होती है, जो आपको दिखता है, वो actual में होता नहीं है, आपको तो दिख रहा है, इसका तल तो ऊ से ऐसा होता है तो इसी के आधार पे कुछ इसके एक्जामपल भी है जो आप दैनिक जीवन में देखते हैं जैसे देखिए अपवर्तन के कुछ उधार क्या तलाब की गहराई वास्तवी गहराई से कम दिखाई देना तो इसी वज़े से यानि कि अपवर्तन के कारण ही जो वास्त भी गहराई होती है वो आमको कम दिखाई देती है अवास हमको क्या होता है कम अवास होता है कि इसके गहराई कम है तो इसका कारण आप समझ गए डाइग्राम के माद्यम से इसी तरीके से आप बर्तन में अद्रिस सिक्का जल से भर देने पर दिखाई देने लगता तो सेम घटना इसके साथ भी होगी जैसे कि मालनी जी आपके पास यह कोई बरतन है और इसमें आपने कोई सिक्का यहां पर रखा हुआ कोई क्वाइन यहां पर आप रखे हुए है और आप किसी ऐसी जगह से देख रहे है मालनी जी यहां से आप इसको देखने की कोशिस कर रहे है तो यह अभी आपको विजबल नहीं है अद्रिस से मतलब आप किनारे से देख रहे हैं तो यह आपको अद्रिस से अभी दिखाई नहीं दिला सिक्का आप किनारे से देख रहे हैं सिक्का आपको दिखाई नहीं दिला है लेकिन जैसे ही अब इसके अंदर आप क्या करेंगे पानी भर देंगे जैसे इसके अंदर आप पानी भर देंगे तो अब क्या होगा अब होगा अपवर्तन की घटना होगी अब इससे जो प्रकास की तो एक किरड तो आपकी पहले की तरह सीधी चली जाएगी इसका विल्कुल अपोर्तन नहीं होगा अब दूसरी किरड जब यहां से जाएगी तो इसका क्या हो जाएगा तो यह कुछ इस तरीके से बेंड होके आपके आँकों तक जाएगी अब एक्चुल में इसकी गाराई इसको जब पीछे बढ़ाएंगे डाट लाइन से तो एक्चुल में इसका इमेज यहां पर आवासी इमेज बनेगा अब जो वास्तों में इसका जो तल नीचे था वो आपको आवास हो रहा है उपर बिंदू आई पर दिखाई दे रहा है तो इसी वजह से अब यह सिक्का क आप क्या देखते हैं इसी तरीके से आप देखते हैं कि सीधी छड जल में मुड़ी हुई दिखाई पर किये तो अगर को किसी छड को आप जल में आधा डूगो कर रखते हैं तो वह आपको जल में मुड़ा हुआ दिखाई देता है यानि कि इसके साथ भी वही घटना होग आप कोई एक पात्र लिये रहेंगे, इसमें आप कोई इस तरीके से छड़ अगर आप बेंट करके रखे रहेंगे, तो क्या होगा, जब इसके अंदर पानी भर देंगे, तो अब एक्चुल में यह वाली जो छड़ आपको कुछ यहां इस तरीके से दिखाए देने लगेगा मतलब यह सीधे इस तरीके से बेंट हो गई, क्या हो गई? वही प्रकास के अपवर्तन के कारण, तो किरण जो होगी जब अपवर्तन के पाशाद क्या होगी? कि अभिलंब से दूर अट जाएगी, जब अभिलंब से दूर अटेगी तो आपके आंखों तक पहुचेगी, ज इसके वज़े से इसका जो अभासी प्रतिवी में कुछ उपर उठा हुआ दिखाई देगा, तो आपको अभास होगा कि यह जो छड़े वो जल में क्या है? मुरी वही दिखाई दे रही है, तो इस तरीके से अपवर्तन से संबंदित कुछ घटना है, जो आप अपने दैनि लग रहा है, आपको इंफॉर्मेशन मिल रही है, तो आप वीडियो को लाइब करें, अगर चैनल पे आप नए हैं, तो चैनल को सस्क्राइब करें, साथ इसाथ अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से शेयल करें, ताकि उनको भी इससे संबंदित चीजों की जान अगारी मिले, धन्यवाद